himachal Pradesh Kotkhai बहुचर्चित गुड़िया दुष्कर्म और हत्याकांड मामले में दोषी नीलू को उम्र कैद की सजा सुनाई गई है। सेशन जज राजीव भारद्वाज की कोर्ट में दोषी नीलू को आजीवन कारावास की सजा सुनाई है। Kotkhai में साल 2017 में हुए गुड़िया दुष्कर्म और हत्याकांड मामले में CBI ने जांच कर चालान में चिरानी नीलू दोषी करार दिया है। नीलू को जिला Shimla की विशेष अदालत में 28 अप्रैल को दोषी करार दिया गया था, जिस पर दोषी को सजा तय होनी थी, लेकिन बंदिशों के चलते लगातार सुनवाई टलती रही। लेकिन आज नीलू को आजीवन कारावास की सजा सुनाई गई है। Kotkhai बहुचर्चित गुड़िया दुष्कर्म और हत्याकांड का ये मामला साल 2017 का है, जब 4 जुलाई 2017 को Shimla जिला के Kotkhai की एक छात्रा स्कूल से लौटते समय लापता हो गई थी। 6 जुलाई को Kotkhai के तांदी के जंगल में पीड़िता का नग्न अवस्था में शव मिला। उसके बाद मामले में गठित एसआईटी भी इससे जुड़े लॉकअप सूरज हत्याकांड में सलाखों के पीछे रही। जनता के एसआईटी जांच से संतुष्ट न होने, केंद्र की ओर से CBI जांच को लेकर स्थिति स्पष्ट न होने और प्रदेश में कानून व्यवस्था की स्थिति बिगड़ते देख प्रदेश सरकार CBI जांच को लेकर हाईकोर्ट गई, जिस पर हाईकोर्ट ने CBI को जांच करने के आदेश जारी किए थे। CBI ने इस मामले में 13 अप्रैल 2018 को नीलू नामक एक चिरानी को गिरफ्तार किया। CBI ने neelu chiraani के खिलाफ जुलाई 2018 में कोर्ट में चालान पेश किया था। अब नीलू को दोषी करार देते हुए आजीवन कारावास की सजा सुनाई है।